सुरेश देशमुक जी, नसीम खान जी, राजू टिमंडे जी, हमारे कैंडिडेट्स, चुरुलता जी, पार्टी लीडर्स, कारेकर्ता, यूथ कॉंग्रेस, एनस्यू आई, महिला कॉंग्रेस, सेवा दल, इंटक के हमारे सब लोग, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित सब्सक्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, आप यहां मेरी बात सुनने आए, दूर-दूर से आए, इसके लिए दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद। पाथ साल से प्रधान मंत्री हैं, दोहजार चौदा में एक के बाद एक वाइदे करते थे, दो करोड युवाओं को रोजगार, किसानों को सही दाम, पंद्रा लाक रुपे बैंक अकाउंट में। कुछी दिन पहले आए, क्या उन्होंने रोजगार की बात की? कुछ बोला रोजगार के बारे में? यह जो यहाँ फैक्ट्रिया बंद हुई है, इसके बारे में कुछ बोला प्रधान मंत्री हैं? किसान को जो पहले सही दाम की बात करते थे, यहाँ जो खरीदी नहीं हो रही है, उसके बारे में प्रधान मंत्री ने कुछ बोला? नहीं बोला? 15 लाग उसके बारे में कुछ बोला आपको? बताया कि भई मैं 5 साल पहले आया था, 15 लाग के बात की थी, माफी मांगता हूँ, नहीं दे पाया, इस बार दूँगा, यह नहीं बोला? नहीं बोला? युवाई जो भटक रहे हैं, हर प्रदेश में जा रहे हैं, डूण रहे हैं, रोजगार डूण रहे हैं, अच्छा, उनके बारे में बोला? पहले कहते थे, दो करोड युवाओं को रोजगार इस बार बोला? ना? क्या हो गया है? अच्छा, अनिलम्बानी का नाम लिया? नहीं लिया ना? नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, विजय मालिया, ललित मोदी, इन्ता नाम नहीं लिया ना? तुब देखिए, वो जूटे वाइदे करते हैं, हम सच बोलते हैं. तुम्हें यहां आया हूँ, और आपने, चार साल पहले, पांच साल पहले, देश की जनता ने, जो पंद्रा लाग की बात बोली नरेंद्र मोदी ने, काफी लोगों ने उसको, काफी लोगों ने उसको सुना और कहां हाँ भाई, बात तो सही बोली है, हर रोज हम देखते हैं, अमीर लोगों को पैसा दिया जाता है, उनका करजा माफ होता है, तो ये जो नरेंद्र मोदी आया है, 15,00,000 की बात की है, बात तो सही है, आपको भी लगा होगा, मुझे भी लगा, मैंने भी सोचा कि ये 15,00,000 की बात को कर रहा है, बात तो सही है, जूट बोल रहा है, आइडिया ठीक है, गरीबों के बैंक अकाउट में पैसा डालना, अब पांच साल से हम देख रहे हैं, कभी अभानी, कभी अधानी, हर रोज अगबार में किसी को छे एरपोर्ट मिल जाते हैं, किसी को किसानों का बीमा का पैसा मिल जाता है, तो मैंने सोचा, कि हम भी इसके बारे में कुछ करें। मुझे आप बताईए, अगर हम हिंदुस्तान के 20 प्रतिशत लोगों के बैंक अकाउंट में पैसा डालना चाहें, तो बिन अर्ध व्यवास्ता को नश्ट किये, हम कितना पैसा डाल सकते हैं। और मैंने उनसे का गि मैं लंबे वाशन नहीं सुनना चाहता, जूट नहीं सुनना चाहता, मैं थेयरी नहीं जानना चाहता, किताब नहीं देखना चाहता, मुझे एक नंबर चाहिए। नंबर, मतलब इतने रुपए हिंदुस्तान की सरकार, हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में डाल सकती है, बस मुझे नंबर देओ, वो गए, चार-पांच महीं ने काम किया, और कुछ दिन पहले, मेरे पास वापिस आए, मुझे एक कागज दिया, और कागज पे एक नंबर लिखा हुआ था, 72,000 रुपए हर्सान, यह हैं पंद्रा लाग की सच्चाई, पंद्रा लाग जूट, सच्चाई इतनी खुबसूरत नहीं होती, जूट इतनी खुबसूरत नहीं होती, पंद्रा लाग का जूट, 72,000 रुपए की सच्चाई, उसको दूसरे तरीके से बोलता हूँ, 5 साल के अंदर, 3,60,000 रुपए, अच्छा नंबर है, पंद्रा लाग जतना नहीं है, मगर अच्छा है, तो हम एक नई योजना बना रहे हैं, उसका नाम नियाई योजना है, और जो भी लोग 12,000 रुपए प्रति महिना से कम, कमाते हैं, ये योजना उनके लिए है, किसान हो तो आपके लिए, मजदूर हो तो आपके लिए, बेरोज़गारी हो आपके लिए, हमारी माताएं बहनें आपके लिए, अगर आपके आमदनी 12,000 रुपए से कम की है, तो 12,000 रुपए तक पहुचाने की गैरेंटी हमारी है, 72,000 रुपए हर साल, सिधा, हिंदुस्तान के 20 प्रतिशर्ट गरीब लोगों की बैंक अकाउंट में कॉंग्रेस पार्टी डाले हैं, अधिया सिक डिड़ने हैं, कोई सोच भी नहीं सकता, कि सरकार के पास इतना पैसा है, कोई सोच नहीं सकता कि 3,60,000 रुपए 5 साल के अंदर, हिंदुस्तान के 20 प्रतिशर्ट सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में, हिंदुस्तान की सरकार डाल सकते हैं, और मैं आपको इस टेट से गैरंटी दे रहा हूं, पंदरा लाग नहीं बोलूँगा, जिन्दगी भर नहीं बोलूँगा, तीन लाग साथ हजार आपके बैंक अकाउंट में डाल दूँगा, और मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूं, हमने इसको चेक किया है, दुनिया के सबसे बहतर एकॉनोमिस को पूछ कर किया है, हिंदुस्तान के सबसे बहतर एकॉनोमिस से बात करके कहा है, नियाई योजना, अगर नरेंद्र मोधी, पंदरा लोगों को, तीन लाग पचास हजार करोड रुपे कर्जा माप करके दे सकता है, तो कॉंग्रेस पार्टी, पांच करोड परिवारों को, बहतर हजार रुपे हर साल दे सकते हैं, अब यहां महिलाएं भी बैठी हैं, पुर्ष भी बैठे हैं, अब जो मैं कहने जा रहा हूँ, पुर्षों को शायद अच्छा ना लगे, मगर भाईयों, पैसा डाइरेक्ली महिलाओं के बैठ अकाउंट पर जाएगा, अब हम यह क्यों कर रहे हैं, एक साइड नयाए, हम नयाए देना चाहते हैं, किसानों को, मजदूरों को, छोटे दुकानदारों को नयाए देना चाहते हैं, नरेंद्र मोधी ने नोट बंदी की, आपको नुकसान हुआ, छोटे दुकानदारों को नुकसान हुआ, छोटे बिजनस वालों को नुकसान हुआ, यह माता हैं, बहने जो आई हैं, गंटों ये बैंक के सामने खड़ी थी, दूप में, आंधी में, तुफान में, बारिश में खड़ी थी, अनेलंबानी तो नहीं था ना, मेहुल चौकसी तो नहीं खड़ा था ना, तो एक कारण है न्याए, दूसा कारण आपने देखा होगा, कि नोट बंदी के बाद, गबबर सिंग टैक्स के बाद, हिंदुस्तान की सब फैक्टरियां बंद हो गई, यहाँ भी फैक्टरियां बंद हुई, यहाँ भी बेरोजगारी हुई, इसका कारण क्या है, कारण है कि हिंदुस्तान की सरकार ने आपके जेब में से पैसा नेकला, मातावं बहनों के जेब में से पैसा निकला छोटे बिजनिस वालों के जेब में से पैसा निकला गबबर सिंग टैक्स में हर महीने 10-15 फॉन भरो कोई ना कोई अपसर आके रिश्वत मांगे तो पाँच अलग अलग टैक्स 28% टैक्स फाइदा उनी 15 लोगें को आपके जेब से पूरा का पूरा पैसा निकला आपको जूट बोला काले धन के किलाफ लड़ाई काले धन के किलाफ लड़ाई थी तो लाइन में आपको अमीर लोग भरश्ट लोग क्यों नहीं दिखाई दिये लाइन में आपको माताएं, बेहनें, किसान, मजदूर, छोटे दुकानदार, बेरोजगार युवा क्यों दिखे? क्या आप लोग चोर हो? किसने कहा कि हिंदुस्तान की जंता चोर है? आप लोग इमानदार हो? कुन पसीना देते हो? आपको लाइन में कड़ा किया? और हिंद और जो अर्थवेवस्ता हिंदुस्तान की वो ठप हो गई. इसलिए हम आपके जेब में पैसा डालना चाहते हैं. लाखों करोड रुपए, जो आपके जेब से निकाला गया, वो कॉंग्रेस पार्टी आपके जेब में वापिस डालेगी. और फिर क्या होगा मैं बताता हू जैसे ही वो पैसा आपके जेब में आएगा. युवाओ के जेब में आएगा. माता में बहने के पास आएगा. आप चीजें खरीदना शुरू करोगे. कोई शर्ट खरीदेगा, पैंट खरीदेगा, जूता खरीदेगा, सेल्फोन खरीदेगा. जैसे आपने चीजें खरीद यह यहां फैक्टरियां बंद पढ़ी है यह एक के बाद एक शुरू हो जाएंगे और आपके बच्चे इसी इनी फैक्टरियों में रोजगार पाएंगे दोनों काम हो जाएंगे नियाएं में लगा और हिंदुस्तान के अर्द्वेवस्ता चालू हो जाएगा आप देखना यह होगा इसको कोई रोक नहीं सकता क्योंकि अपमान किया है आपने नरेंद्र मोधी जी की किसान के साथ फोटो देखी कभी कहीं मजदूर को गले लगते हुए नरेंद्र मोधी फोटो देखी हो नहीं सकता मगर अने लंबानी को गले लगते मेहुल चोक्सी को गले लगते निरव मोदी को गले लगते ओबैमा जी को गले लगते तो देखिए न तो जिसके दिल में गरीबों के लिए जगा नहीं है जिसके दिल में किसानों के लिए जगा नहीं है हमने मैनिफेस्टों में लिखा है किसानों को आदर देने की ज़रूरत है किसानों को बताने की ज़रूरत है कि हाँ हिंदुस्तान की सरकार तुम्हारे साथ खड़ी है ताइम जाय नहीं कर रहे हो हिंदुस्तान की सरकार आपका हाथ पकड़ के खड़ी है आपके साथ इसलिए हमने कहा है 2019 में अगला बजट होगा कॉंग्रेस पार्टी लाएगी उस बजट में जैसे पहले रेलवे का अलग बजट होता था वैसे किसानों का अलग बजट होगा और हिंदुस्तान के हर किसान को पता लगेगा कि हिंदुस्तान की सरकार हमारे लिए कितना पैसा दे रही है हमारी MSP कितनी बड़ाई जाएगी हमें दाम कहाँ से मिलेगा दूद का दूद पानी का पानी साफ आपको Parliament House में हम आपका बज़ट देंगे और दिखाएंगे कि ये हिंदुस्तान की सरकार हिंदुस्तान के किसानों के लिए आने वाले साल में करने जा रही है आप घबराते हो करजा लेते हो रात को सो नहीं पाते हो दर लगता है करजा नहीं देंपाएंगे जेल जाना पड़ेगा हर किसान के दिल में ये दर्द है घबरात है मैं आपसे पूछना चाहता हो क्या ये घबराहट अने लंबानी के दिल में है क्या ये गबरात मयहुल चोकसी के दिल में नीरव मोधी जुझे मालिया के दिल में है ना वो जितना भी कर्जा लेना चाहते लेते हैं जेल कभी नहीं जाते मैनिफेस्टों में हमने साफ लिख लिए है कि हिंदुस्तान का कोई भी किसान कर्जे के कारण जेल नहीं जाएगा आप अगर किसान को जेल में डालना चाहते हो तो फेर उनको जेल में डालो अन्मिलाबादी को जेल में डालो नीरव मोधी को जेल में डालो मेहुल चौक्सी को जेल में डालो अगर वो जेल नहीं जाएंगे तो ये भी जेल नहीं जाएंगे तो मैं चाहता हूं कि आप बिना डरे काम करो बिना घबराइसो कि आपके सरकार आपके साथ खड़ी है आपका बज़ेट है अलग बज़ेट है आपके खेत के पास फूट प्रोसेसिंग प्लांट लगाना चाहते हूँ जो भी आप उगाते हो उसको प्रोसेस करने की फैक्टरी बिल्कुल पास में आप अपने माल सीधा जाके फैक्टरी में बेचो भी धर्बा में लोजिस्टिक सब बनाना चाहते हैं कि आपका माल सीधा सिर्फ हिंदुस्तान में ना बिके, पूरी दुनिया में जाके बिके आपके मेहनत की शर्ट चाइना में बिके किया जा सकता है बगर इन चीज़ों के बारे में प्रधान मंत्री ने कुछ नहीं का आएं पांट साल प्रधान मंत्री हैं और आपकी इत्ती भी इज़त नहीं करते आपको ये भी नहीं कह सकते हाँ यहाँ फैक्ट्रिया बंद हुई है मैं जिमेदार हूँ, मैं इनको खोल दूँगा आपको ये नहीं कह सकते कि आपको यहाँ सही दाम नहीं मिल रहा मैंने वाइदा किया था पूरा नहीं कर पाया मैं इस बार करूँगा आपको यह नहीं कह सकते कि भाईया देखो 15 लाग रुपए नहीं दे पाया कैल्किलेशन किया है तीन लाग साथ हजार रुपए पाँच साल के अंदर मैं दे सकाओं मैं दे दूँगा नहीं कह सकते चोकिदार है प्रधान मत्री नहीं है चोकिदार है किसान के घर में आपने कभी चोकिदार देखा मजदूर के घर के सामने कभी चोकिदार देखा कई हैं ढूस्तान में एक मज़्दूर जिसके घर के सामने चोकीदार दिखता है बाही और बेहनों चोकीदार अनिलंबाणी के घर के सामने होता है चोकीदारी की है सपरदस चोकीदारी की है गरीबों पर सर्जिंड propre किया है धाड़ा धर्ड, demonetization, not बंदी, लेओ सही दाम नहीं देने वाला मैं क्या कर लोगे प्रधान मंत्री हूँ चौकिदार हूँ मीडिया तो मेरे साथ जो मैं कहता हूँ यह चलाते हैं दिन भर चलाते हैं मगर प्रधान मंत्री हिंदुस्तान की आवाज को नहीं समझते हैं हिंदुस्तान बोलता नहीं है शान्त रहता है देखता है सुनता है और फिर जटका मारता है देख लेना 2019 में चुनाओं में देख लेना पूरा ड्रमा चलेगा प्रेस वाले लिखेंगे चौकिदार चौकिदारी की बात करेगा वोट पढ़ेंगे चौकिदार को उठा के फेग देगे देख लेना क्यूक्यों किसान का अपमान करता है जो गरीबु का मजाख उड़ाता है जो गरीबु का मजाख उड़ाता है जो किसानों का अपमान करता है जो बेरोजगारों की मदद नहीं करता है उसको ये देश हटा कर ही छोड़ेगा और मैं यहां आपको जूटे वाइले करने नहीं आया हूँ मैं आपसे रिष्टा बनाना चाहता हूँ मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है मैं यहां आपको जूट नहीं बोलूँगा मैं आपको सच्चा ही बोलूँगा तिन लाग साथ हजार कर जा सकता है मैं करूँगा यहां महिला है आई है अच्छा लग रहा है मुझे कि आप सामने बैठे मुझे अच्छा लग रहा है कि आप यहां सामने बैठी है Manifesto हमें में साफ लिखा है महिलाओं को लोकसभा, विदान सभा राजस सभा में 33 प्रटिशद रेजर्वेशन हम देंगे सचाई है हम करेंगे इसके उसमें ये भी लिखा है कि इंदुस्तान की सरकार 33 प्रटिशद रोजगार में सरकारी रोजगार में महिलाओं को जगे देगी कर देंगे नरेंद मोधी जी ने 2 करोड युवाओं को रोजगार देने की बात की जूट मैं आपको सचाई बता देता हूँ नियाई योजनर से आपकी फैक्टरिग खुलेगी 22 लाग सरकारी रोजगार हैं जो खाली हैं 22 लाग लोगों को पंचायत में रोजगार दिया जा सकता है दे देंगे ये काम किया जा सकता है सचा ही है मोधी जी एरफॉर्स की बात करते है पुलवां में हल्मरा हुआ एरफॉर्स के विमानों ने पाकिस्तान में जाकर बम गिरा बहादोरी दिखाई प्रधान मंत्री कहते हैं मैंने किया आपने किया आपने किया राइफल पकरकर जाकर दिखाओ ज़रा पांच मिनट राइफल पकड़े खड़े हो जाओ जैसे हमारी CRPF के लोग कड़े होते अरे छोड़ो बस में जाके दिखा दो जम्मू कश्मीर में अकेले बस में जाके दिखा दो मैंने किया क्या किया एरफॉर्स ने बम गिराए CRPF के जवान शहीद हुए नहीं मगर नरेंद्र मोधी ने किया रेस कोज रोड में बैठके किया मैं आपको बताता हूँ नरेंद्र मोधी ने क्या किया एरफॉर्स को राफाइल का हवाई जहाद करीदना था दुनिया का सबसे बड़ा कॉंट्रैक्ट 126 हवाई जहाद हाई टेकनोलोजी हवाई जहाद UPS सरकार ने कहा हिंदुस्तान एरोनॉर्टिकल लिमिटिड इस वाई जहाद को बनाएगी हिंदुस्तान में बनाएगी फ्रांस के लोग बहाना बना रहे थे नहीं हम फ्रांस में बनाएंगे प्रधान मंत्री मन्मोहन सिख जी ने का नहीं फ्रांस में नहीं बनेगा हिंदुस्तान में बनेगा दुनिया का सबसे बड़ा कॉंट्रैक्ट है फैक्ट्री हिंदुस्तान में महराष्ट्रा में करनाटक में टमिल नाडूम, राजिस्तान, मध्यप्रदीश, कहीं एंजिन बनेगा, कहीं बॉडी बनेगी हवाईजाज, कहीं रेडार बनेगा, कहीं हत्यार बनेगा, लाखों युवाओं को रोजगार मिलता है, हवाईजाज का दाम 526 करोड रुपए एक हवाईजाज के लिए, चोकिदार, चोकिदार, मालिक को फ्रांस ले जाता है, बॉस को फ्रांस ले जाता है, अनि लंबानी को, फ्रांस का राष्ट्रपती कहता है, कि नरेंद्र मोदी ने मुझे साफ बता दिया, एचल हवाईजाज नहीं बनाएगी, 526 का छोड़ो, 1600 करोड रुपए का खरीदा जाएगा एक हवाईजाज, और ये जो मेरे साफ आए हैं, अनि लंबानी जी, इनको कॉन्ट्रेक्ट दिया जाएगा, मैंने कह रहाँ, फ्रांस का राष्ट्रपती कह रहाँ, होलेंड नाम है इंटरनेट पे देख लीजिए, होलेंड, मोधी, अनि लंबानी सर्च कर लीजे, पता लग जाएगा आप, उसने क्या कहाँ, CBI डिरेक्टर कहता है, चौकिदार की इंक्वाईरी मैं करूँगा, चोरी की है, डेढ़ बजे रात को चौकिदार, CBI के डिरेक्टर उसको निकाल देता है, सुप्रीम कौट कहता है, इसको वापस लाओ, वापस आता है पाँच घंटे बाद, फिर से चौकिदार उसको निकाल देता है, डिफेंस मिनिस्ट्री के लोग, फाइल पे लिखते हैं कि नरेंदर मोधी ने, डाइरेक्ट फ्रांस के साथ, नेगोशियेशन किया, आठ साथ से निकोशियेशन चल रहा था, नरेंदर मोधी ने सब रद कर दिया, अपने मित्रों को कॉन्ट्राइक्ट देने के लिए सीधा उसने, फ्रांस के सरकार से और दासोल कंपणी से सोदा कर लिए, डिफेंस मिनिस्ट्री के डॉक्युमेंट में लिखा है, इसलिए पहले नारा हुआ करता था, अच्छे दिन आएंगे, अब नारा है चौकिदार, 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 पाँच साल में, अगली बार यहां आएंगे, मेरी तरफ से उनसे दो-तीन सवाल पूछ लेना, दो करोड रोजगार का क्या हुआ, पंद्रा लाक रुपए का क्या हुआ, किसानों को सही दाम देने का क्या हुआ, यह पूछ देना, पार्लिमंट हाउस में डेर धंटा, यह चार सवाल राफाइल के बारे में मैंने पूछे, अनिलंबानी को क्यों मिला, उसने कभी हवाईजाज निवनाया, 30,000 क्रोड रुपए उसकी जेव में क्यूँ डले, HL 70 साल से हवाईजाज बना रहा है, आपने उस से क्यूँ शीना, कि हिंदुस्तान में क्यों नी बना है हुआ-जाय चाहत फ्रांस में क्यों बन भान रहा हैं-टिक धर नरेंदर मोदी DO है तो आपको निदर लेना है एब दो हिंदुस्तान चाहते हो एक मेरा कहना है एक हिंदुस्तान होना चाहिए उसमें सब को नयाए मिलना चाहिए किसानों की जगे होनी चाहिए उनका कर्जा माफ होना चाहिए उनकी बात सुनी जानी चाहिए उनको दाम मिलना चाहिए युवाओं को रोधार मिलना चाहिए ठीक है बड़े बिजनस वाले हैं उनके लिए भी चगए होनी चाहिए मगर छोटे बिजनस वालों के लिए मिडल साइज बिजनस वालों के लिए दुकानदारों के लिए भी चगए होनी चाहिए मैं सिर्फ नयाई की बात कर रहा हूँ एक हिंदुस्तान एक जंडा एक हिंदुस्तान वो चाहते हैं दो हिंदुस्तान हो एक अमीर लोगों का मर्सडीज गाड़ी का प्रवेट हवाई जहास का लाखों को रोड का राफाइल कॉंट्रैक का अनी लंबानी का दूसरा किसानों का मजदूरों का बेरोजगार युवाओं का माताओं भेनों का दो हिंदुस्तान हम नहीं होने लेंगे इसलिए हम आपके लिए नयाई योजना ला रहे हैं इसलिए मैं आपको आश्वासन दे रहा हूँ कि किसानों की मदद होगी किसानों के साथ आपको सरकार खड़ी हुई दिखाई देगी किसानों का बजट बनेगा और उनको पहले ही बता दिया जाएगा कि इस साल तुम्हें इतना पैसा मिल रहा है देख लो स्वास्त में शिक्षा में पूरा का पूरा प्राइवेटाइज़िजिशन कर दिया है इमार याई की जरुट होती है ओपरेशन की जरुट होती है लाग होनों पैजेब से निकाल कर उन्हीं पंद्राइबीस नों को दो गरीब व्यक्ति इलाज नहीं करा सकता हिंदुस्तान बच्चे को उनिवर्सिटी कॉलेज में भेजना है इजिनियर बनाना है, डॉक्टर बनाना है, लोयर बनाना है प्राइबेट कॉलेज में भेजो पंद्राइबीस लाग रुपे पहले निकाल, क्यों? सरकार का काम है जनता को शिक्षा देना, स्वास देना, सरकार का काम है और हम आपका पैसा नियाय योजना में डालेंगे नए हस्पताल बनाने में डालेंगे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी बनाने में डालेंगे ये फरक है हम में और उनमे अंत में हम जोडते हैं सब लोगों को जोडते हैं प्यार की बात करते हैं कि मैंने आपने मेरा बाशन सुना नफरत आपको नहीं सुना देगे प्यार से मैं बोलता हूं कि दूसरी तरफ एक के बाद एक एक के बाद एक नफरत तोड़ने का काम करेंगे हिंदु धर्म में सबसे जरूरी चीज क्या होती है गुरु शिष्य के रिष्टा है इससे बड़ी कोई चीज है हिंदु धर्म में हिंदु गुरु शिष्य के रिष्टे से नहीं न अदवानी जी के आज क्या हालत है अदवानी जी नरेंद्र मोधी के गुरु है स्टेज से उठा के फेक दिया नमस्ते तक नहीं करते हैं मैंने देखा अपनी आँखों से नमस्ते तक नहीं करते हैं और फिर धर्म की बात करते हैं कहां लिखा है हमारे धर्म में कहां लिखा है हिंदू धर्म में कि नफरत फलानी चाहिए कहां लिखा है कि लोगों को मारना है कहां लिखा है कि हिंसा करनी चाहिए मैंने नहीं देखा कहीं बहुत पढ़ा है मैंने, कहीं नहीं देखा मैं हिंदु धर्म में सिर्फ लिखा है कि भहिया, प्यार से जीओ भाईचारे से जीओ, लोगों से गले मिलो और मैं जानता हूँ कि यह आपके दिल में है, आपका डियने है लड़ाई यही है हिंदुस्तान को एक करने के लड़ाई है और मैं आप सब के साथ खड़ा हूँ, मिलकर हम यह चुनाओ जितने वाले हैं किसानों की, युवाओं की, माताओं, बहनों की रक्षा करेंगे आप सब यहां आए, दूर-दूर से आए, इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी इसके लिए आप सब को दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार, जैहिन गुरी पाड़वा की बहुत-बहुत शुब कामना है नमस्कार